हेलो दोस्तों, हम आज आप लोग को एक नए लेसन के बारे में पढ़ाने जा रहे हैं और उस लेसन का नाम है Of revenge. एक essay है, Francis Bacon ने ही इसको लिखा। इसके पहले हमने ऑफ स्टडीज़ के बारे में अध्ययन किया, उसमें अध्ययन के बारे में बताया गया था। इस तो यहाँ पर भी आपको बदले के बारे में बताया गया है। ऑफ का मतलब होता है के बारे में, रिवेंज का मतलब बदला, यानी बदले के बारे में। हम यहाँ पर क्या अध्ययन करेंगे, बदले के बारे में, कि बदला क्या है, बदला लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, और लेना चाहिए तो वो सिचुएशन, स्थिति क्या होगी। इन सारी चीज़ों के बारे में Francis Bacon ने यहाँ बताया है कि बदला सही है या गलत। खासकर आपको पहले बता दें मैं कि बदला यहाँ पर डिस्कस किया गया है बदले के बारे में, तो यहाँ Francis Bacon ने बदले को एक असभ्य न्याय माना है, जंगली न्याय है। उन्होंने बताया कि भाई जो सभ्य लोग होते हैं वो बदला नहीं लेते, वो क्षमा कर देते हैं। बदला असभ्य लोग लेते हैं, जो अनपढ़ होते हैं, गंवार होते हैं। तो चलिए हम लोग टेक्स्ट बुक में पढ़ते हैं और सारी चीज़ें हम वहीं डिस्कस करते हैं। Revenge is a kind of wild justice. Revenge is a kind of wild justice. बदला एक प्रकार का जंगली न्याय है, वाइल्ड जस्टिस जंगली न्याय है। यानी बदला असभ्य लोगों का काम है, बदला लेना जंगली लोगों का काम है, जंगली न्याय है। अगर आप बदला लेते हैं तो यानी कि आप जंगली न्याय कर रहे हैं। विच जो द मोर मैंस नेचर, अधिकांश लोगों के स्वभाव में रन्स टू दौड़ता है, यानी बदला जो है वो अधिकांश लोगों के स्वभाव में होता है। भाई बदला जंगली न्याय है या फिर हम कह सकते हैं असभ्य लोगों का काम है, लेकिन हम सभी ये भी जानते हैं कि बदला हर एक के दिल में होता है। हर एक लोग बदला लेना चाहते हैं। अगर उनके साथ कोई अनहोनी घटना हुई या किसी ने कुछ उनका गलत किया तो व्यक्ति बदला लेगा ज़रूर, क्योंकि उनके स्वभाव में वो चीज़ दौड़ती है, वो बदला। विच का मतलब बदला, यहाँ पर जो विच आया है बदले के लिए आया, ये ध्यान रखिए, विच जो है बदले के लिए है। तो revenge is a kind of wild justice, बदला एक प्रकार का जंगली न्याय है। विच जो द मोर मैंस नेचर, अधिकांश लोगों के स्वभाव में रन्स टू दौड़ता है, यानी अधिकांश लोगों के स्वभाव में होता है। The Moor ought law to weed it out, the Moor ought law, देखिए ऑट यहाँ चाहिए के सेंस में आया है, चाहिए, ऑट का मतलब होता है चाहिए, ऑट टू चाहिए, लॉ का मतलब कानून, weed out, weed it out का मतलब होता है जड़ से समाप्त करना, जड़ से समाप्त करना। देखिए एक एक वर्ड की मीनिंग पहले आपको बता दें, फिर उसके बारे में हम सेंटेंस को पढ़ेंगे। तो टू वीड it out का मतलब जड़ से समाप्त कर देना, लॉ का मतलब कानून।
ऑट का मतलब चाहिए, तो इसको जड़ से समाप्त कर देना चाहिए। किसके द्वारा? कानून के द्वारा। यानी जो बदला है, जो लोगों के स्वभाव में दौड़ता है, लोगों के स्वभाव में होता है, जो एक जंगली न्याय है, उस बदले को हमें कानून के माध्यम से समाप्त कर देना चाहिए। यानी कि हमें बदला नहीं लेना चाहिए, हमें कानून का सहारा लेना चाहिए। जब हमारे साथ कोई गलत करे तो हमें कानून के माध्यम से बदला लेना चाहिए, ना कि हम खुद जाएं बदला लें। ओके, वही कह रहा है, revenge is a kind of wild justice which the more man's nature runs to the more ought law to weed it out. बदला एक प्रकार का जंगली न्याय है जो लोगों के हृदय में, लोगों के स्वभाव में होता है और इसको कानून के माध्यम से जड़ से समाप्त कर देना चाहिए। टू वीड इट आउट का मतलब जड़ से समाप्त कर देना चाहिए। ओके, फॉर क्योंकि as for the first wrong, पहली गलती यही है। पहली गलती क्या है, आगे देखिए क्या है। फॉर क्योंकि as for the first wrong, पहली गलती यही है कि इट डज, देखिए डोथ को हम डज कह सकते हैं, डोथ को हम डज कह सकते हैं। इट डज ये करता है, बट ऑफेंड, अब बट का यहाँ कोई सेंस नहीं है, आप डज के साथ ऑफेंड पढ़िए, बट को छोड़ दीजिए, बट का कोई सेंस नहीं है। It does offend the law, it does but offend the law, क्योंकि ये कानून का उल्लंघन करता है। बदला क्या है? कानून का उल्लंघन करता है। इट डज ये करता है, ऑफेंड का मतलब उल्लंघन, द लॉ कानून का। बदला जब आप लेते हैं तो क्या करते हैं भाई? कानून का उल्लंघन कर देते हैं। तो वही कह रहा, पहली गलती यही है बदला लेने से कि ये कानून का उल्लंघन कर देता है। बट और the revenge of that wrong, उस गलती का बदला, जैसे उस गलती का बदला मतलब जैसे किसी ने आपके साथ गलत किया तो उस गलती के बदले में आप उससे क्या लेंगे? बदला लेंगे। किसी ने आपके साथ गलत किया तो आप भी तो उसके साथ गलत करना चाहेंगे, तो यानी वो बदला हो गया आपका। तो वही कह रहा है the revenge of that wrong, उस गलत का बदला, पुटित खींच लाता है, द लॉ कानून को, आउट ऑफ ऑफिस, ऑफिस के बाहर, ऑफिस का मतलब दफ्तर, दफ्तर के बाहर खींच लाता है। यानी कि जो जिस गलती की बदला आप ले रहे हैं, जिस गलती की बदला आप ले रहे हैं, वो बदला कानून को ऑफिस के बाहर खींच लाता है। इसका क्या मतलब? यानी कि कानून का उल्लंघन कर देता है, कानून को तोड़ देता है, कानून की धज्जी उड़ा देता है। आपके साथ किसी ने गलत किया, और आपने उसके साथ बदला ले लिया, यानी आपने भी गलत कर दिया, तो क्या होगा? आपने कानून को उसके ऑफिस से बाहर खींच लिया, यानी आपने कानून का उल्लंघन कर दिया। आपको कानून का सहारा लेना चाहिए था। अगर आपके साथ कोई गलत करता तो आप कानून का सहारा लीजिए, आप उसके साथ गलत मत कीजिए, कानून जो करेगा वो ठीक करेगा। तो वही कह रहा है कि but the revenge of that wrong, उस गलती का बदला जो आपने लिया वो पुटेथ, पुटेथ का मतलब पुट्स, खींच लाता है the law, कानून को आउट ऑफ ऑफिस, ऑफिस के बाहर, यानी वो बदला कानून का उल्लंघन कर देता है। इसीलिए कहते हैं बदला लेना सब लोगों का काम है, सब लोगों का काम नहीं, सब लोग होते हैं वो कानून का सहारा लेते हैं। लाइन थोड़ी सी कठिन थी लेकिन आपको समझ में आया होगा, और अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा आप बैक कीजिए, फिर से देखिए, समझ में ज़रूर आएगा। ओके, फिर आगे देखिए, सर्टेनली निश्चित रूप से, इन टेकिंग रिवेंज बदला लेने से, अब इनका मतलब यहाँ में नहीं होगा, इनका मतलब से होगा। सर्टेनली निश्चित रूप से, इन टेकिंग रिवेंज बदला लेने से, ए मैन एक आदमी, इज हो जाता है इबेन, बट का कोई मतलब नहीं, हमने बताया बट फालतू में यूज हो रहा है। अब लेखक क्यों यूज कर रहा हो तो हम नहीं जानते, बट यहाँ बट का कोई सेंस ही नहीं है। सर्टेनली निश्चित रूप से, इन टेकिंग रिवेंज बदला लेने से, ए मैन एक आदमी, इज हो जाता है इबेन बराबर, विद his enemy अपने दुश्मन के। यानी अगर कोई आदमी बदला लेता है तो वो क्या हो जाता है, अपने दुश्मन की तरह हो जाता है, दुश्मन के बराबर हो जाता है, उसमें और दुश्मन में कोई अंतर नहीं रह जाता है। भाई उसने आपके साथ गलत किया, आपने भी उसके साथ गलत किया, तो आप, आप में और उनमें क्या फ़र्क रह गया। ओके, तो बदला लेने से एक आदमी अपने दुश्मन की तरह या के समान हो जाता है, के बराबर हो जाता है। बट लेकिन in passing it over, sorry over, in passing it over, लेकिन इससे गुजर जाना, यानी बदले से गुजर जाना, बदला आपने नहीं लिया, बदले से बच गए, यानी बदले से बच जाना। But in passing it over यानी बदले से गुजर जाना, बदला ना लेना, यानी बदला ना लेने से, कहने का मतलब यही तो पा, इन पासिंग it over यानी इसको पार कर जाना, बदले की, की जो चीज़ है इसको पार कर लिया आपने, बदला नहीं लिया, तो आप क्या हो जाएंगे, ही सुपीरियर, तो वो श्रेष्ठ होता है। अगर कोई व्यक्ति है वो बदला ले लेता है तो वो दुश्मन के बराबर हो जाएगा, दुश्मन के समान हो जाएगा। लेकिन अगर वो बदले से बच जाता है, बदला लेने से बच जाता है, तो वो सुपीरियर हो जाएगा, श्रेष्ठ हो जाएगा।
फॉर क्योंकि it is a princess princess part to pardon. Pardon का मतलब क्षमा करना, प्रिंसेस पार्ट का मतलब राजकुमारों का गुण, पार्ट का मतलब यहाँ पर, यहाँ पर पार्ट का क्या मतलब होगा, गुण। पार्ट का मतलब यहाँ भाग नहीं होगा, गुण। यानी कि जो, क्योंकि फॉर क्योंकि it is a princess part, क्योंकि ये राजाओं का गुण होता है, राजकुमारों का गुण होता है, टू पार्डन क्षमा करना, क्षमा करना राजकुमारों का गुण होता है। इसलिए जब आप किसी को क्षमा कर देते हैं, बदला लेने से बच जाते हैं, तो आप राजकुमार के समान हो जाते हैं, आप श्रेष्ठ हो जाते हैं। एंड सोलोमन, और सोलोमन ने कहा है, I am sure कि मैं निश्चित हूँ, सेठ। उसने कहा है, सोलोमन ने कहा है, सोलोमन एक प्राचीन राजा था, किंग था, जो यहूदियों का राजा था शायद सोलोमन। तो उसने कहा है, it is the glory of a man, ये आदमी की एक शानदार उपलब्धि है। ग्लोरी का मतलब उपलब्धि, शानदार। तो it is the glory of a man, ये एक आदमी की शानदार उपलब्धि है, to pass by an offence, एक अपराध से बच जाना। यानी अपराध से बच जाते हैं, अपराध करने से अगर आप बच जाते हैं तो ये एक आदमी की शानदार उपलब्धि है। अगर आप अपराध नहीं करते हैं, आप बदला नहीं लेते हैं, तो ये आपकी एक बहुत ही शानदार उपलब्धि है, ऐसा सोलोमन ने कहा है। अब देखिए, दैट वो, विच जो, is past गुजर गया, is gone वो गया, जो गुजर गया वो गया, वो हो जो गुजर गया वो गया। इसका मतलब ये है कि जो बीत गया सो बीत गया। What happened so happen, that happened so happen, जो हुआ सो हुआ। That which is past is gone, जो बीत गया वो बीत गया, जो हुआ सो हुआ। अब पास्ट के बारे में आपको नहीं सोचना है। एंड इर्रिवोकेबल, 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 आप इसको इस तरह पढ़िए, इर्रिवोकेबल। इर्रिवोकेबल का मतलब होता है जो वापस ना सके, which is not possible to come back, जिसको पा यानी जिसको वापस आना असंभव है, उसे कहते हैं इर्रिवोकेबल। थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन इसका थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है ना, बोलने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही। इर्रिवोकेबल यानी कि जो बीत गया वो बीत गया, एंड इर्रिवोकेबल और वो वापस नहीं आ सकता। एंड और वाइज मैन जो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं, हैव इनफ उनके पास पर्याप्त होता है, टू do करने के लिए, विद थिंग्स चीज़ों को, प्रेजेंट प्रेजेंट में, एंड टू कम और फ्यूचर में। यानी कि यानी कि जो विद्वान यानी कि जो बुद्धिमान लोग होते हैं वे पास्ट के बारे में नहीं सोचते हैं, जो गुजर गया सो गुजर गया, जो हो गया सो हो गया। वे प्रेजेंट और पास्ट, सॉरी प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, क्योंकि उनके लिए फ्यूचर और प्रेजेंट में करने के लिए बहुत कुछ होता है। वही कह रहा है, फिर से पढ़ा देते हैं। Wise man have enough to do. Wise man यानी बुद्धिमान लोगों के पास, हैव का मतलब होता है, हैव का मतलब रखना, यानी वाइज मैन के पास होता है। इनफ पर्याप्त, टू डू विद थिंग्स पर्याप्त चीज़ें होती हैं करने के लिए, प्रेजेंट वर्तमान में, and to come, to come मतलब आने वाला यानी फ्यूचर। यानी जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो अपने फ्यूचर और वर्तमान के बारे में सोचते हैं, ना कि पास्ट के बारे में सोचते हैं। देयरफॉर इसलिए, दे डू बट इसलिए वे करते हैं, क्या करते हैं, पास्ट के बारे में सोचते हैं और फ्यूचर के बारे में सोचते हैं। वही कह रहा, देयरफॉर दे डू इसलिए वे करते हैं। बट ट्रिफल विद देमसेल्फ, लेकिन जो ट्रिफल लोग होते हैं, ट्रिफल का मतलब तुच्छ लोग होते हैं, that labour in past matters, वो पास्ट मैटर्स में विश्वास करते हैं, पास्ट की बातें करते हैं, उनके साथ भूतकाल में क्या हुआ, प्राचीन काल में उनके साथ क्या हुआ, पहले उनके साथ क्या घटना घटी, इसी बारे में वे बातें किया करते हैं। वे ट्रिफल होते हैं, तुच्छ लोग होते हैं। लेकिन जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो प्रेजेंट में कार्य करते हैं और फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, पास्ट के बारे में नहीं सोचते हैं। लेकिन जो गधे होते हैं, घोड़े छाप होते हैं, वही कह रहा, कहाँ पर मैं था, मैं तो भूल ही जाता हूँ पढ़ाते पढ़ाते, कहाँ पर थे, कहाँ पर थे, हाँ। बट लेकिन ट्रिफल जो तुच्छ लोग होते हैं, विद देमसेल्फ जो स्वयं तुच्छ होते हैं, दैट वो लेबर काम करते हैं इन पास्ट मैटर्स, पुरानी बातों पर, वो पुरानी बातों पर ध्यान देते हैं, जो गधे छाप होते हैं। ओके दोस्तों, तो हम लोग यहीं पर पढ़ते हैं, चूँकि वीडियो पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं होना, हम पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं बनाएंगे, आपको पहले बता दे रहे हैं। ओके, तो यहीं पर इसको समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you, thank you so much.